कि वट्सप गाइज में नाम है अजे और आप देख रहे है टेकी लेंच और आज किस वीडियो में फिर से लेकर आया हूँ असुस जैनफोन मैक्स प्रो एम और मैक्स प्रो एम टू यूजर्स के लिए पिक्सल 3 का लेटेस्ट जी कैम जो कि है जी कैम 6.3 और जो इसका पहले वाला वर्जिन था वो था जी कैम 6.2 तो बेसिकलिए आज की वीडियों में आप लोगों को दिखाऊंगा कि जी कैम 6.3 में फो इसको क्या चीजह नहीं देहने को मिलेंगी और कुस नये 5000 देहने को मिलेंगे नहीं टायम वेंस्ट नहीं करते यह फट्अब वीडियो के स्टार्ट करते यह अगर आप शेंट नहीं हो तो ब्ले प्लैकन के ब्ल चेंज होगे पहले ब्लैक टाइप में था बट अब चुका है और मैं इसको open कर लेता हूं तो guys मैंने यहां पर इसको open कर लिया अभी आप इसका देख सकते हो यह पिक्सल 3 का जी कैम है और सबसे पहले चीज जो आप यहां पर notice करोगे वह इसका नाइट साइट वाला फीचर जो की अब लेफ्ट साइड में आ गया है पहले आपको वह मौर सेक्शन में देखने को मिलता था बट अब इसको आप स्वाइब करके एक्सेस कर सकते हो लेफ्ट स्वाइब करके वही बेजिक पहली चीज यहां पर वीडियो सेक्शन देहने को मिल जाता है बट यहां पर आपको उपर fps को आप्शन देहने को नहीं मिल रहा है जो आपको पहले 30 और 60 fps को आप्शन देहने को मिलता था तो यहां पर कैमरा नॉमली काम करता है यह मैंने क्लिक करके देखा य यह max pro m1 और max pro m2 में भी काम करता है और यहां पर portrait mode भी work कर रहा है तो पीछे तो कोई नहीं है but मैं अपना एक selfie लेकर आप लोग को दिखा देता हूं जो कि मैं हर बार करता हूं इससे आप लोग को तसली kind of हो जाती है कि यह selfie camera काम कर रहा है तो मैं एक photo लेकर आप लोग को दि अच्छी तरह के से काम करता है अब देखते हैं more section में हमें क्या चीजे नहीं देखने को मिलते हैं तो settings में हम चले जाते हैं तो सबसे पहले आपको यहां पर basic settings देखने को मिल रहे है जो कि आपको Gcam 6.2 में देखने को मिलता था बट आपको यहां पर उपर में एक extra standard setting भी द time lapse वाला feature देखने को मिलता है जो कि Gcam 6.2 में देखने को नहीं मिल रहा है और यहां पर advanced setting में देखते हैं तो यहां पर आपको input model का देखने को मिल रहा है option जो कि back camera और front camera दोनों का input model देखने को मिल रहा है और सबसे interesting चीज यहां पर आपको pixel 4 और pixel 4 XL का भी model देखने को मिल जो कि अभी तक launch भी नहीं वह phone और front camera में वही same pixel 4 और pixel 4 XL literally nexus 5X से pixel 4 XL तक का आपका सारा model देखने को मिल जा रहा है और नीचे आपको वही जो Gcam 6.2 में option देखने को मिल रहा है तो मैं आपको यहां पर ज्यादा time waste नहीं करूंगा सारी जो वही है जो आपको Gcam 6.2 में देख बहुत कम है Gcam 6.2 के मामले से अगर आप देखो तो compare करो तो यहां पर थोड़ी बहुत कम option में को देखने को मिली और गाइस मैंने यहां पर try करा में को बाद में पर चला कि यहां पर जो HDR mode है वो काम करता है बट HDR enhance जो प्लस वाला mode है वो कभी-कभी ठीक से काम नहीं करता है बट काफी सारी यूजस custom Rome यूज करते हैं और like उनको जानना कि यह यह काम करता है कि नहीं करते है तो तो गईस मतलब यह main problem है में नहीं बता सकता तो अगर अप custom Rome यूज कर रहे हो तो आप इसको ट्राइ कर सकते हो और आप में को comment section ने बता देना कि यह custom Rome में काम कर रहा है या फिर काम नहीं कर रहा है तक क्या क्या फीचर्स वोगरे उसमें चल रही है मैं कमेंट सेक्षन को पीन कर दूंगा जैसे कि कुछ भी कस्टम रोम यूजर से वो कमेंट सेक्षन को देख सकते और जान सकते इस पिक्सल मतलब ये पिक्सल 3 का जो लेटिस Gcam है ये अची तरी स तो आप comment section ने बता देना और मैं आपसे मिलता हूँ next video में तब तक के लिए bye bye देखिए